पूजे जूलेलाल जैनती समारो समीती जारा चालीस संस्ताय मिलकर पचास कारिक्रम आयुजित की कर रही है इन पचास कारिक्रमों के अंदर सिर्फ नाजगाना ही नहीं है सेवा के काम भी इसके अंदर जुड़े हुए है जैसे कि आज ब्लडवेंग के उपर सिंदी युवा संगठन के द्वारा आज रखदान शिविर किया जा रहा है इस रखदान शिविर के अंदर विशेश रूप से यह है कि जो रखद देने वाले बंदू है उन्हें यहाँ पर हेलमेट दिया गया और सासाद उन्हें प्रशश्री पत्त भी दिया गया जो यहाँ पर हेलमेट देने का भी मकसद जैसा कि हमारे कुमाल अल्वाली जी ने बताया कि हेलमेट देने का मकसद जीवन सुरक्षा है और जीवन सुरक्षा से बढ़कर कुछ भी नहीं है और चेटी चन्ड के इस आउसर के उपपर आप लोगों को सभी को चेटी चन्ड की भौद बहुद शुब काम नहीं है और सासर नवसाउसर की भी भौद बहुद शुब काम पूजे जूलेलाल जैनती समारो समीती द्वारा चालीस संस्थाएं मिलकर पचास कारिक्रम आयुजित की कर रही है इन पचास कारिक्रमों के अंदर सिर्फ नाजगाना ही नहीं है सेवा के काम भी इसके अंदर जुड़े हुए है जैसे कि आज ब्लडवेंग के उपर सिंदी युवा संगठन के द्वारा आज रखदान शिविर किया जा रहा है यसे रखदान शिविर के अंदर विशेश रूप से यह है कि जो रखद देने वाले बंदू है उन्हें यहाँ पर हेलमेट दिया गया और सासाद उन्हें प्रशश्री पत्त भी दिया गया जो यहाँ पर हेलमेट देने का भी मकसद जैसा कि हमारे कुमाल अल्वाली जी ने बताया कि हेलमेट देने का मकसद जीवन सुरक्षा है और जीवन सुरक्षा से बढ़कर कुछ भी नहीं है और चेटी चंड के इस आउसर के उपर आप लोगों को सभी को चेटी चंड की बहुत बहुत शुब काम नहीं और सासा नवसाउसर की भी बहुत बहुत शुब काम